हेलो गाइस, मैं हूं निधि शर्मा और NCERT summary YouTube channel पे स्वागत है आपका। और आज हम class 9th का हमारा Chapter 11 है if I were you. आज हम इस Chapter को डिस्कस करेंगे। So let's start. Gerard lives alone in a lonely cottage. An intruder who is a criminal enter his cottage. He intend to murder Gerard and take on his identity. Does he succeed? तो इसमें एक पर्सन है जिरार्ड, वो एक लोनली कॉटेज में रहता है। तो एक बार क्या होता है, एक घुसपैठिया, इंट्रूडर होता है घुसपैठिया, एक घुसपैठिया उसकी कॉटेज में घुस जाता है और, और वो घुसपैठिया क्या चाहता है कि मैं जो जेरार्ड है उसकी तो उसको तो मार दूँगा और उसकी जो आइडेंटिटी है उसको ले लूँगा। क्या फिर वो सफल होता है इस चीज़ में? और फिर जो जेरार्ड है उसकी आइडेंटिटी को लेके मैं आराम से उसकी कॉटेज में रहूँगा और उसको मार दूँगा, क्योंकि वो एक तो क्रिमिनल है, पुलिस उसके पीछे पड़ी हुई है। तो वो सोचता है कि मैं किसी न किसी आदमी को मार दूँगा और फिर उसके ही आइडेंटिटी को लेके मैं रहूँगा। तो देखते हैं, सीन स्टार्ट होता है। A small cottage interior, there is an entrance back right which may be curtain, another door to the left must be practical door. तो जैसे ही सीन आता है तो एक छोटी सी कॉटेज का सीन है और जो एंट्रेंस डोर है वो एक तो बिल्कुल बैक राइट में है जहाँ पे पर्दा लगा हुआ है, और दूसरी जो एंट्रेंस है जहाँ से आना जाना होता है वो लेफ्ट साइड में है। The furniture is simple, consisting of a small table toward the left, a chair or two and a divan rather upstairs on the right. तो क्या-क्या है उस कॉटेज में? बिल्कुल सिंपल फर्नीचर है, एक स्मॉल टेबल है जो लेफ्ट की साइड में है, एक या दो चेयर है और एक दीवान रखा हुआ है राइट में। On the table is a telephone, table पे टेलीफोन रखा हुआ है। When the curtain rise, Gerard is standing by the table making a phone call. He is of medium height and wearing horn rimmed glasses. He is dressed on a long suit and a great coat. His voice is cultured. तो जैसे ही वो जो इंट्रूडर आता है, जो घुसपैठिया उसकी क्वार्टर्स में आता है, वो पर्दा उठाता है तो क्या देखता है, जो जेरार्ड है वो एक फ़ोन कॉल कर रहा है, किसी किसी से फ़ोन पे बात कर रहा है। तो उसकी जो हाइट है वो भी थोड़ी मीडियम है, उन्होंने ग्लासेस चश्मा लगाया हुआ है और ड्रेस कैसी है उनकी, लॉन्ग कोट और एक ग्रेट कोट पहना हुआ है और उनकी जो आवाज़ है वो काफ़ी अच्छी है, कल्चर है। तो जिरार्ड है वो बातें कर रहा है किसी से फ़ोन पे। Well tell me him to phone up directly, I must know. Yes I expect I will still be here but you must not count on that. I in about 10 minutes time, right हो गुड बॉय। तो वो यही किसी से बात कर रहा है कि मैं अभी 10 मिनट में निकल पड़ूँगा, मैं तुम्हें जानता हूँ। वो फ़ोन पे ही बातें कर रहा है। तो वो ये बोल रहा है कि अभी भी मैं 10 मिनट में चलूँगा और ये वो ये सब बातें कर रहा है। He put down the phone and goes to the divan on the left where there is a traveling bag and start packing. Rustle While he is thus engaged, another man similar in build to Gerard enter from the right silently, revolver in hand. He is fashionably dressed in an overcoat and a soft hat. He bumps accidentally against the table and at the sound Gerard turns quickly. और फिर क्या करता है जिरार्ड, फ़ोन रखता है, फ़ोन रख के फिर वो अपने दीवान की लेफ्ट साइड में जाता है जहाँ पे एक ट्रैवलिंग बैग रखा हुआ है और अपनी पैकिंग करनी स्टार्ट कर देता है। जैसे वो अपने काम में काफ़ी बिजी है तो एक आदमी आता है पीछे से। कौन आदमी आता है? वही घुसपैठी आता है पीछे से। उसने क्या पहना हुआ है? वो बिल्कुल चुपचाप आता है, उसके हाथ में एक रिवॉल्वर है, उसने एक ओवरकोट और एक हैट पहनी हुई है सर पे। और, अम, जैसे वो एंटर करता है तो उसका ना धोखे से ऐसे टेबल पे हाथ लग जाता है और टेबल से हाथ लगता है तो फिर शोर होता है। तो एकदम से पीछे जिरार्ड देखता है कि कौन आया है। Gerard pleasantly, why this is surprise mister. तो फिर जिरार्ड पूछता है आराम से, अरे मिस्टर कौन हो, मैं तो सरप्राइज हूँ। इंट्रूडर बोलता है, I am glad you are please to see me, I don't think you will be please for long, put those paws up. तो फिर जो घुसपैठी है वो क्या बोलता है कि अरे तुम तो मुझे देख के काफ़ी खुश हुए हो, लेकिन तुम काफ़ी देर तक खुश नहीं होगे, अपने हाथ ऊपर कीजिए। जिरार्ड क्या बोलता है, this is all very melodramatic, not very original perhaps but. तो जिरार्ड बोलता है कि ये काफ़ी ना नाटक वाला लग रहा है, मेलोड्रामेटिक जैसे ना-, नौटंकी लग रही है, ये मेरे, मेरे को ओरिजिनल नहीं लग रहा जो आप ऐसे बोल रहे हो ना कि हाथ ऊपर कीजिए ये सब। Intruder trying to be calm and mister, तो वो कहता है कि शांति करो मिस्टर, थोड़ी सी शांति करो। Gerard nonchalant is your words I think. वो फिर वो जिरार्ड बोलता है कि आपके कितने बकवास शब्द हैं। इंट्रूडर बोलता है thanks a lot, you will soon stop being smart, I will make you crawls, I want to know a few things see. तो वो कहता है कि हाँ हाँ धन्यवाद, लेकिन तुम इतने स्मार्ट नहीं हो, इतने स्मार्ट मत बनो, मैं तुम, तुम्हारी स्मार्ट ऐसे ही निकाल दूँगा क्योंकि मैं तुम्हारे बारे में काफ़ी चीज़ें जानता हूँ। अब जिरार्ड क्या बोलते हैं, anything you like, I know all the answers, but before we begin I should like to change my position, you may be comfortable but I am not. तो जिरार्ड बोलते हैं कि हाँ हाँ जो तुम्हें अच्छा लगे, मुझे पता है तुम्हें सब कुछ पता है, लेकिन अगर हम बातचीत करें उससे पहले मैं अपनी पोजीशन चेंज करना चाहता हूँ क्योंकि मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, मेरे को जहाँ पे मैं अभी अपनी पोजीशन पे हूँ तो मैं वहाँ कंफर्टेबल नहीं हूँ, मेरे को वहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा, शायद आप कंफर्टेबल हो गए। जिरार्ड बोल रहा है इंट्रूडर को। तो इंट्रूडर क्या कहता है, still sit down there and not funny business, motion to a chair and sit himself on a divan by the bag. Now then he will he shall have a nice little talk about yourself. तो फिर जो इंट्रूडर है वो बोलता है कि हाँ हाँ तुम यहाँ पे बैठ जाओ और ये कोई हँसी मजाक वाली बात नहीं है। तो ऐसा करके फिर वो थोड़ा सा चेयर की तरफ जाता है और अपने आप को दीवान पे बैठा लेता है। तो फिर वो आपस में बातें करते हैं। जिरार्ड क्या बोलता है, at last a sympathetic audience, I will tell you the story of my life, how as a child I was stolen by the gypsies and why at the age of 32 I find myself in my lonely Essex cottage how. तो फिर जिरार्ड बोलते हैं कि मैं बिल्कुल सहानुभूति से वो बोलते हैं कि मैं अपने, अपनी लाइफ की स्टोरी तुम्हें बताता हूँ कि कैसे मैं एक छोटा सा बच्चा था, तब मेरे को जो है किसी जिप्सी ने चुरा लिया था और कैसे मैं आज बत्तीस साल की उम्र में अपनी इस एसेक्स कॉटेज में बिल्कुल अकेला हूँ, कोई मेरे साथ नहीं है। इंट्रूडर बोलता है keep it to yourself and just answer my questions, you live here alone, well do you. तो वो जो घुसपैठिया वो बोलता है कि इन बातों को अपने पास रखो, जितनी बातें मैं पूछता हूँ उनका ही आंसर करो, क्या तुम यहाँ पे अकेले रहते हो? जिरार्ड बोलता I am sorry, I thought you were telling me not asking me, I cautions of inflection, your voice is unfamiliar. तो फिर जिरार्ड बोलता है कि मुझे माफ़ करना, आप मुझसे पूछ रहे हो ये बात या फिर मुझे बता रहे हो, क्योंकि आपको तो सब कुछ पता है और आपकी आवाज़ भी बिल्कुल अनफेमिलियर है, इतनी खास अच्छी नहीं है। Intruder, do you live here alone, फिर थोड़ा सा जोर दे के पूछता है कि तुम यहीं अकेले रहते हो? तो जिरार्ड बोलता है and if I don't answer, तो फिर जिरार्ड बोलता है कि अगर मैं आंसर ही ना करूँ तो तुम्हारी बात का तो क्या करोगे? <laughs> इंट्रूडर बोलता है you have got enough sense not to want to get hurt. तो फिर इंट्रूडर बोलता है घुसपैठिया कि मुझे तो इतना तो पता है कि तुम्हें इतनी तो नॉलेज है कि तुम अपने आप को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहोगे। जिरार्ड बोलता है I think good sense is shown more in the ability to avoid pain than in mere desire to do so, what do you think mister. तो वो जिरार्ड बोलता है कि हाँ हाँ ये तो गुड सेंस सभी में होता है कि कोई अपने आप को दुख नहीं पहुंचाना चाहता मिस्टर, और तुम भी यही सोचते होगे। Intruder, never mind my name, I like your better mister Gerard, what are your Christian names. तो वो जैसे वो मिस्टर बोलता है ना कि हाँ हाँ मिस्टर ऐसे हैं, तो जो घुसपैठिया बोलता है कि मेरे नाम से तुम्हारा कोई लेन देन नहीं है और मैं तुम्हें तुमसे ज़्यादा अच्छा जानता हूँ, तो तुम अपना जो तुम्हारा क्रिश्चियन नेम है क्रिश्चियन वो नाम बताओ। तो जिरार्ड बोलता है कि मेरा नाम विंसेंट चार्लीज है, विंसेंट चार्ल्स है। Intruder, do you run a car, क्या तुम्हारे पास गाड़ी है? तो फिर जिरार्ड बोलते हैं नहीं। तो इंट्रूडर बोलते हैं कि झूठ मत बोलो और मेरा पागल मत बनाओ, तुम इतने स्मार्ट हो ना, तुम जितने स्मार्ट बनने की कोशिश कर रहे हो मैं उससे तुमसे ज़्यादा स्मार्ट हूँ और मुझे पता है कि तुम्हारे पास एक कार है, तो इसलिए तुम बहुत केयरफुल रहो। तो जिरार्ड बोलता है आर यू अमेरिकन और इज़ दैट मेरे लिए क्लेवर इमिटेशन। तो जिरार्ड बोलता है कि क्या आप अमेरिकन हो जो इतनी अच्छी तरह से चापलूसी से नकल कर रहे हो? तो इंट्रूडर बोलता है listen, this gun is not toy, I can hurt you without killing you and still get my answer. तो फिर जो घुसपैठिया वो बोलता है कि ये जो मैं गन हाथ में ले रखी है ना, कोई खिलौना नहीं है, मैं तुम्हें हर्ट पहुंचा सकता हूं, तो इसलिए थोड़ा सा संभल के रहो, जो क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ उनके आंसर दो मुझे। तो जिरार्ड बोलते हैं वास्तव में if you put it like that I will be glad to assist you, I do possess a car and it is in the garage round the corner. तो फिर वो ग-, ग-, जो जेरार्ड है वो बोलते हैं कि हाँ हाँ अगर आप मुझे ऐसे गन दिखाओगे तो फिर मेरे को आंसर करना पड़ेगा, हाँ मेरे पास कार भी है और वो गैराज में खड़ी है।
Intruder, that's better, do people often come out here? तो फिर जो घुसपैठिया वो पूछता है कि क्या यहाँ पे लोग आते हैं आमतौर पर? Gerard, very rarely, surprisingly few people talk the troubles to visit, uh, take the troubles to visit me. There is the baker and green grocer of course, and then there is the milkman, quite charming, but no one so interesting as yourself. तो बोलता है कि बहुत कम लोग आते हैं, जो जेरार्ड है वो बता रहे हैं उनको कि जो जेरार्ड है वो बताते हैं कि बहुत कम लोग आते हैं, केवल दूध वाला, सब्जी वाला, सिर्फ यही आते हैं। कोई अपने आप को ट्रबल में ही नहीं डालना चाहता मेरे से विजिट करके। यहाँ पे बहुत कम ही लोग आते हैं, जो जैसे दूध वाला और सब्जी वाला यही आते हैं। Intruder, I happen to know that you never seen trades people. वो कहता है कि हाँ हाँ मैंने देखा है कि तुम ट्रेड्स पीपल से नहीं मिलते हो। Gerard, you seems to have taken a considerable amount of trouble since you know so much about me. Won't you say something about yourself? You have seen, you have been so modest. तो फिर जेरार्ड बोलता है कि हाँ तुम्हें तो मेरे बारे में काफ़ी कुछ पता है, तो कुछ थोड़ा बहुत अपने बारे में भी मुझे बताओ। Intruder, I could tell you plenty. You think you are smart, but I am the top of class round there. I got your brain and I use them. That's how I have got where I have. तो फिर जो घुसपैठिया बोलता है कि हाँ हाँ मैं तुम्हें बहुत कुछ बताऊंगा, आप मुझे पागल समझ रहे हो, तुम ज़्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन तुम जितने स्मार्ट हो ना उससे काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट मैं हूँ, मेरे पास ज़्यादा दिमाग है और मैं उस दिमाग का यूज़ करता हूँ। तो जेरार्ड बोलता है and where preciously have you got if it did not require a great brain to break into my little cottage. तो वो कहता है कि हाँ हाँ तुमने इस दिमाग का यूज़ कहाँ पे किया है, क्योंकि मेरी इस छोटी सी कॉटेज को ब्रेक करने के लिए दिमाग की ज़रूरत पड़ेगी। तो कहता है कि इसमें, इसके लिए मेरी इस कॉटेज में अगर किसी को घुसना हो तो उसके लिए दिमाग की ज़रूरत नहीं है कि भाई जिसमें दिमाग होगा वही कॉटेज में आएगा, ऐसा नहीं है। Intruder, when you know why I have broken into my little cottage, you will be surprised and it won't be a pleasant surprise. तो घुसपैठिया बोलता है कि जब तुम्हें पता लगेगा कि मैं तुम्हारी इस कॉटेज में क्यों घुसा हूँ तो तुम काफ़ी सरप्राइज हो जाओगे और ये कोई अच्छा सरप्राइज नहीं होगा जब तुम्हें पता लगा कि मैं यहाँ पे क्यों आया हूँ। घुसपैठिया बोलता है जेरार्ड को। तो जेरार्ड बोलता है with you figuring so largely in it that is understandable. By the way, what particular line of crime do you embrace and are not you a specific specialist. तो बोलता है कि तुम्हारी फिगरिंग से लग रहा है, तुम्हें देख के लग रहा है कि तुमने काफ़ी जैसे क्राइम किए हुए हैं, क्या तुमने एक आधा ही क्राइम किया है या फिर तुम स्पेशलिस्ट हो या स्पेशलिस्ट नहीं हो। तो ये सब जो जेरार्ड है वो पूछ रहा है उनसे। Intruder, my speciality jewels robbery, your car will do me a treat, it is certainly a dandy bus. तो वो बोलता है कि मेरा जो स्पेशलिस्टी है ना, जो मैं स्पेशल हूँ जिस चीज़ में, वो है मेरे को, मैं जैसे जो ज्वेलरी चोरी करता हूँ और तुम्हारी तो कार मेरे को काफ़ी हेल्प करेगी, ये तो मेरे लिए एक डैंडी बस हो जाएगी, मेरे को काफ़ी मदद मिलेगी इससे।
Gerard, I am afraid jewels are few and far between in the wilds of Essex. तो वो कहता है कि मेरे पास तो ज्वेल्स नहीं है और यहाँ से ज्वेल्स काफ़ी दूर हैं, मेरे पास तो कोई ज्वेलरी है ही नहीं। Intruder, so are the cops, I can retire here nicely for a little while. वो कहता है कि इन, फिर घुसपैठिया बोलता है कि और एक यहाँ पे पुलिस भी नहीं आएगी, पुलिस भी काफ़ी दूर है, तो मैं यहाँ आसानी से रह सकता हूँ। कूप्स होती है police. Gerard, you mean to live with me, a trifle sudden isn't it, you have not been invited. तो जिरार्ड बोलता है कि तुम मेरे साथ रहोगे? नहीं नहीं, किसने इनवाइट किया तुमको? इंट्रूडर बोलता है you won't be here long so I didn't trouble to ask. तो फिर जो घुसपैठिया बोलता है कि तुम यहाँ पर लंबे समय तक नहीं रहोगे, इसलिए मैंने पूछने का ही कष्ट नहीं किया। Gerard, what do you mean, तुम्हारा क्या मतलब है? तो घुसपैठिया बोलता है कि तुम्हारे लिए एक बड़ा सरप्राइज है कि मैं तुम्हें मारने वाला हूँ। तो जिरार्ड बोलता है नहीं नहीं ऐसा मत करना। घुसपैठिया क्या बोलता है, ये I will be sure to do it, I have taken to fancy to you but it is just got to be done. तो फिर जो घुसपैठिया है वो नकल करता है कि नहीं नहीं अब तो क्या करूँ, मुझे माफ़ करना, मेरे को तो तुम्हें मारना पड़ेगा। और जर्नार्ड बोलते हैं why add murder to your other crimes, it is grave step you are taking. तो वो जेरार्ड बोलता है कि तुमने इतने क्राइम किए हैं उसमें मर्डर को क्यों ऐड कर रहे हो, जो सबसे बुरा कदम होगा तो तुम उठा रहे हो। इंट्रूडर बोलता I am not taking it for fun, I have been hunted long enough, I am wanted for murders already and they can't hang me twice. तो फिर इंट्रूडर बोलता कि मेरे को इसमें करने में मजे के लिए मैं ये नहीं कर रहा हूँ, मैंने पहले भी किए हुए हैं, और हाँ पुलिस वाले मेरे को जो है चाहे मैं एक मर्डर कर लूँ या दो मर्डर कर लूँ, मेरे को दो बार तो फांसी पे टांगेंगे नहीं, मैंने पहले भी किए हुए हैं और एक और कर दूंगा तो फिर क्या है, कुछ नहीं है उसमें। तो जेरार्ड बोलते हैं you are planning a gratuitous double so to speak, admitted you have nothing to lose but what have you to gain. तो फिर जेरार्ड बोलते हैं कि जो तुम ये प्लान कर रहे हो ना, इसको करने से तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा और तुम सिर्फ खोगे ही, तुम्हें कुछ, तुम्हें क्या हासिल होगा। वो कह रहा है कि तुम अगर ऐसा करोगे तो तुम्हें क्या मिलेगा। Intruder, I have got freedom to gain. तो वो कहता है कि मेरे को क्या, मेरे को तो आज़ादी मिल जाएगी। एज फॉर माई सेल्फ, मेरे खुद के लिए। I am poor hunted rat, मैं तो एक पुअर हंटेड रैट का मतलब है मैं इधर उधर भागने वाला हूँ, कभी यहाँ छुपता हूँ तो कभी वहाँ पे छुपता हूँ। As Vincent Charles Gerard, I am free to go places and do nothing, I can eat well and sleep and without having to be ready to beat it as the sight of a cop. अगर मैं विंसेंट चार्ल्स के रूप में रहूँगा तो मैं कहीं भी जा सकूँगा, उसको कुछ भी खा सकूँगा, कहीं भी सो सकूँगा, और मेरे को ये भी डर नहीं रहेगा कि पुलिस वालों ने अगर देख लिया तो वो मुझे पीटेंगे, तो मैं काफ़ी फ्रीली रहूँगा। जिरार्ड बोलता है in most melodramas the villain is foolish enough to delay his killing long enough to be frustrated, you are much luckier. तो जिरार्ड बोलता है कि तुम बहुत से नाटक में क्या होता है, जो विलन है ना वो फुलिश होते हैं, क्योंकि उनकी जो किलिंग से वो फ्रस्ट्रेट फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, लेकिन तुम तो काफ़ी लक्की हो। क्यों लक्की है देखो, इंट्रूडर बोलता I am okay, I have got a reason for everything, I am going to be Vincent Charles Gerard. See I have got to know what he tolls talk like, now I know that posh stuff come easy. This is mister V C Gerard speaking. Cultured voice है, imitation panomatic of phoning in imitation cultured voice, and that's not all. He stand up, get up a minute, now take look at the me. तो फिर इंट्रूडर बोलता है कि मैं, मेरे को, मेरे को सब कुछ पता है, मैं इजीली आपकी एक्टिंग कर लूँगा, मैं फंसूँगा नहीं, क्योंकि मेरे को पता है कि जो विंसेंट चार्ल्स है वो कैसे बातें करता है, कैसे वो दिखावा करता है, पोश स्टफ करता है, और कैसे वो बोलने का तरीका उसका बिल्कुल वो कल्चर वॉइस में बोलता है, और मेरे को सब पता है। तो जिरार्ड बोलता है you are not particularly decorative, तुम ऐसा दिखावा बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे। Intruder, no well that goes for you too, I have only got to wear specs and I will be enough like you to get away with it. तो वो कहता है कि नहीं, मुझे ज़्यादा करने की ज़रूरत है नहीं, मेरे को अगर मैं चश्मे लगा लूँगा तो फिर तुम्हारे जैसी ही लुक आएगी मेरी भी। तो जेरार्ड बोलता है what about your clothes, they will be let you down if you are not careful. तो फिर जेरार्ड बोलता है कि तुम्हारे कपड़ों का क्या, अगर तुमने कपड़े सही नहीं पहने मेरे जैसे तो फिर तुम पकड़े जाओगे। Intruder, that will be all right, yours will be fit me fine. तो वो कहता है कि तुम चिंता मत करो, मेरे कपड़े तुम्हें बिल्कुल फिट आएंगे। जिरार्ड बोलता है that is extremely interesting but you seems to miss the point of my remark. I said you were the luckier than most melodramatic villains. It was not a tribute tribute to your intelligence. You won't kill me for a very good reason. तो फिर जिरार्ड बोलता है कि मेरे को एक फैक्ट और बताना है अपने बारे में कि तुम हो सकते हो लकियर किसी जो दूसरे मेलोड्रामेटिक विलन है उनसे, लेकिन ये तुम्हारे लिए कोई ट्रिब्यूट नहीं है जो तुम्हारी इंटेलिजेंस है। तुम मुझे नहीं मार सकते, इसका एक रीज़न है, पहले वो जान लो कि तुम मुझे क्यों नहीं मार सकते। इंट्रूडर बोलता है so that's what you think Gerard, you will let me go and think God God you didn't shoot sooner. Intruder, come on, what's on your mind, better be quick, this conversation bores me. तो फिर वही है, जिरार्ड उसको बता रहा है कि तुम मुझे बिल्कुल भी नहीं मारोगे और तुम मुझे जाने दोगे। तो फिर वो इंट्रूडर है वो बोलता है कि तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है, जल्दी जल्दी मुझे बताओ, तुम्हारी बातें मुझे बोर कर रही हैं कि तुम ये सब क्यों बोल रहे हो। Gerard, your idea is to elude the police by killing me and taking on my identity. तो फिर जिरार्ड बोलता है कि तुम्हारा जो ये विचार है ना पुलिस से भागने का, मुझे मार के और मेरी आइडेंटिटी लेने का। Intruder, yes I like the idea. हाँ हाँ, घुसपैठिया बोलता कि हाँ मेरा यही आइडिया और मुझे काफ़ी पसंद है। Gerard, but are you sure it was going to help you? Intruder, now listen here, I have got this all plan. I did a job in town, things went wrong and I killed a cop. Since then I have done nothing but dodge. तो फिर जो जो जेरार्ड है वो बोलता है कि क्या तुम्हें पता भी है तुम्हारी इसमें कोई हेल्प भी होगी। तो वो जो घुसपैठिया बोलता है कि मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं एक बार एक टाउन में रहता था तो वहाँ पे कुछ चीज़ें ख़राब हो गई तो मैंने एक पुलिस वाले को मार दिया था और तब से मैं यहाँ से वहाँ भाग रहा हूँ।
Gerard, and this is what dodging has brought you. तो कहता है कि अच्छा तुम भाग के फिर यहाँ आए हो। Intruder, it brought me to Aylesbury, that's where I saw you in the car, two other people saw you and started to talk, I listen, it's look like you are a bit queer, kind of a mystery man. तो कहता है कि नहीं नहीं मैं भाग के यहाँ नहीं, मैं तो एल्सबरी गया था, वहाँ पे मैंने तुमको एक कार में देखा और दो लोगों ने तुमको देखा और वो तुम्हारे बातें में बात करने लगे थे, और जब मैंने उनको सुन लिया तो वो यही बातें कर रहे थे कि ये जो आदमी है ना वो एक मिस्ट्री है, एक रहस्य है इस आदमी के बारे में। तो जिरार्ड बोलता है a mystery which I propose to explain. वो कहता है कि वही तो रहस्य है जो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ, मैं एक्सप्लेन करूँगा वही बातें। Intruder, your phone, your order, and sometime you go away suddenly and come back just the same. Those are just thing I want to do. Hearing about you was only of my luckiest break. तो वो बोलता है कि हाँ हाँ तुम्हारा फ़ोन, तुम्हारे ऑर्डर, कभी-कभी तुम्हारा आना और फिर ऐसे सडनली से आ जाना, यही सब चीज़ें तो हैं जो मैंने तुम्हारी देखी हैं और तुम्हारी सुनी हैं, और फिर मैं तो काफ़ी लक्की हूँ कि मुझे ये सब पता है। Gerard, apparently you have not the intelligence to ask why I am invested in this cloak of mystery. तो फिर वो कहता है कि देखो मैं तुम्हारी इस मिस्ट्री से पर्दा उठाता हूँ, तो क्या बातें हैं। Intruder, as I said before this conversation bores me. तो फिर वो घुसपैठिया बोलता है कि तुम जल्दी बोलो, तुम्हारी बातें मुझे काफ़ी बोर कर रही हैं। Gerard, don't be fool, if you shoot you will hang for sure, if you not as yourself then a Vincent Charlie Gerard. तो फिर जिरार्ड बोलता है कि पागल मत बनो, अगर तुम्हें, अगर तुम शूट करोगे ना तो फिर तुम्हें जरूर हैंग कर दिया जाएगा, तुम्हें खुद के लिए नहीं बल्कि विंसेंट चार्ली जरार्ड के लिए तुम्हें शूट कर दिया जाएगा। इंट्रूडर, व्हाट इज दिस, क्या है ये? जरार्ड बोलता है कि तुम्हारे लिए एक बिग बिग सरप्राइज होगा। I said you won't kill me and I was right. Why do you think I am here today and gone tomorrow? Never be trade shop, trades people. You say my habit would shoot you. You are a crook. Don't you think I am a Sunday school teacher? The game's up as far as I am concerned. Things went wrong with me, I said, with bullets and go away. Unfortunately, they got one of my men and found things the fool should have burnt. Tonight I was, I am expecting troubles. My backpack ready to clear off and there it is. तो फिर वो जर्नार्ड है वो अपनी स्टोरी सुनाता है कि तुम काफ़ी सरप्राइज हो गए लेकिन तुम मुझे मार नहीं सकते क्योंकि मैं ठीक हूँ। तुम सोचते हो कि आज मैं यहाँ पे क्यों हूँ और मैं यहाँ कल कहाँ जाऊँगा और मैं ट्रेड्स पीपल से क्यों नहीं मिलता और तुम्हारी और मेरी आदतें एक दूसरे से इतनी मिलती जुलती क्यों है, क्योंकि तुम एक क्रुक हो और मैं, मैं वो कहता है कि मैं अगर तुम कोई क्रुक हो ना, जैसे तुम कोई बुरे आदमी हो, तो मैं भी कोई संडे स्कूल टीचर नहीं हूँ, मैं भी ऐसा ही हूँ और चीज़ें अब मेरे साथ काफ़ी बुरी हो चुकी है, मेरा गेम भी ओवर हो चुका है और मैं मेरे पास भी जो ये बुलेट्स हैं, गोलियाँ रखी हुई हैं और जो मेरा एक साथी था वो पुलिस ने पकड़ लिया है और तो मेरी साथी ने सब कुछ उनको बता दिया है। तो अभी मुझे लगता है कि शायद आज रात को पुलिस ना मुझे पकड़ लेगी, मैं कहीं किसी मुसीबत में हूँ, तो इसलिए मैंने बैग पैक किए हुए हैं और मैं यहाँ से जा रहा हूँ। तो जो इंट्रूडर है वो बोलता है it's a bag all right and this is a gun all right, what's all this.
तो फिर जो घुसपैठिया वो बोलता है कि ये तो एक बैग है, ठीक है, और एक ये गन है, तो फिर ये सब क्या है? जेरार्ड बोलता है that's a disguise outfit, false moustaches and what what now not now do you believe me. तो फिर जेरार्ड बोलता है कि मैंने जो ये भेस बनाया हुआ है ना, ये भी मैंने ऐसे ही जैसे डिस्कस होता है किसी को पागल बनाने के लिए अगर कुछ पहन लेते हैं, तो मैंने ये भी मेरा सब कुछ झूठा ही है, मैंने नकली की मूछें लगाई हुई हैं, ये सब झूठा ही है। जो इंट्रूडर बोलता है I don't know, मैं नहीं जानता। जर्नार्ड बोलता है for God sake clear that muddled head of yours and let's go. तो फिर जर्नार्ड बोलता है कि भगवान करे तुम्हारी तुम्हें बुद्धि आ जाए और हम यहाँ से निकलें। Came with me in the car, I can use you if you find it is the frame you have got me in the car and you have still got your gun. तो फिर बोलता है कि तुम मेरे साथ आओ और तुम्हारी गन भी तुम्हारे पास है, मेरे साथ कार में चलो, अगर तुम्हें कुछ भी लगे कि मैं तुम्हें पागल बना रहा हूँ तो ये तुम्हारे पास गोली है, गोली मुझे मार देना। Intruder maybe you you are right. तो इंट्रूडर बोलता है कि शायद तुम ठीक भी हो सकते हो Gerard. Then don't waste time, goes and pick up hat and bag. वो कहता है कि जेरार्ड तुम अपना टाइम वेस्ट ना करो, अपनी हैट को उठाओ और चलो। Intruder careful boss, I am watching you. तो वो कहता है कि बड़े ध्यान से चलो, मैं तुम्हें देख रहा हूँ। जेरार्ड बोलता है I have got a man posted on the main road, he will ring up if he sees the police, but I don't want to leave telephone bells ring, come on, there are after us, through here straight to the garage. तो फिर वो जो जेरार्ड है ना वो बोलते हैं कि एक ना मैंने अपना आदमी रोड पे खड़ा किया हुआ, अगर उसको पुलिस दिखेगी तो वो हमें फ़ोन कर देगा, चलो चलो जल्दी चलते हैं गैराज में। Intruder how do I know that you are telling the truth. तो फिर इंट्रूडर बोलता है कि मुझे कैसे पता लगेगा कि तुम सच बोल रहे हो। Gerard oh don't be a fool, look for yourself, पागल मत बनो। Gerard open the door and step away. Intruder leans forward to inspect it with his side toward Gerard, but with the revolver ready as he turns his head, Gerard gives him a push into the cupboard. Knocking the revolver out of his hand, he slams the door and lock it, pick up the revolvers and goes to the phone where he stand with gun pointed at the cupboard door. तो फिर जैसे जर्नार्ड ने दरवाज़ा खोला और आगे कदम रखा तो जो इंट्रूडर इंट्रूडर है ना, जो घुसपैठिया है, वो आगे की तरफ जाता देखने के लिए कि कोई है तो नहीं। तो और तो फिर जेरार्ड क्या करता है, जेरार्ड उसको धक्का दे देता है। जैसे वो धक्का देता है तो वो उसको कपबोर्ड में से धक्का, अलमारी में धक्का देता है, तो उसकी जो गन है वो नीचे गिर जाती है, रिवॉल्वर, वो उसको बाहर से बंद कर देता है। और फिर वो रिवॉल्वर उठा के फ़ोन के पास जाता है जहाँ पे वो जो घुसपैठिया था वो पहले खड़ा हुआ था। Intruders let me out of there, मुझे बाहर निकालो। Gerard yellow yes speaking, sorry I can't let you have the props in the time for rehearsal. तो फिर वो कहता है कि किसी जो जेरार्ड है वो फ़ोन पे बातें कर रहा है कि हाँ मेरे को माफ़ करना, आज मैं तुम्हें प्रूफ्स नहीं दे पाऊँगा। प्रूफ्स होते हैं जो हम जैसे प्ले करने के लिए जो सामान यूज़ करते हैं ना, वो रिहर्सल के लिए मैं तुम्हें आज नहीं दे पाऊँगा। I have had a spot of bother quite amusing, आज मैं कहीं पे फंस गया हूँ। I think I will put in my next play.
और हाँ, मैं अपने नेक्स्ट प्ले में उनको ज़रूर दूंगा। Listen, can you tell our friend is the sergeant to come up here at once. और हाँ सुनो, क्या हम तुम हमारे दोस्त सर्जेंट को यहाँ आने के लिए बोल सकते हो? पुलिस वाला है ये। You will probably find me in the public bar. और वो कहाँ पे मुझे मिलेगा? पब्लिक बार में मिलेगा। तो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।